हेलो फ्रेंड्स, मैं Jyoti चौधरी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपनी Lucent gk की इस ज़बरदस्त सीरीज़ में। और आज इस सीरीज़ का हमारा है लेक्चर नंबर 11। तो आज तो पिछली video में हमने Zoology स्टार्ट की थी और उसमें हमने स्टार्ट किया था classification। तो classification का टॉपिक काफ़ी सारे बच्चों को थोड़ा सा टफ लगता है, लेकिन आज मैं आपको classification ऐसे तरीके से समझाऊंगी कि आपके जो दिमाग में वो बिल्कुल फिट हो जाएगा और आप उसको बहुत ईजिली तरीके से समझ पाओगे। तो मैं आपको आज अपने खुद के नोट्स, सिंपल से नोट्स के थ्रू समझाने वाली हूँ और लूसेंट की बुक से तो हम वर्ड टू वर्ड उसको करेंगे ही। तो अगर आपने पिछली वाली video नहीं देखी है तो वो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर नहीं भी देखी है तो वो जो पिछली video में कराया था वो आज की video में मैं आपको रिवाइज कराने वाली हूँ, तो आप चाहो तो देख सकते हो, वरना इतना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो आज की video में आपको दोबारा कराऊंगी उसको, तो आज की video थोड़ा ध्यान से देखना। आज की video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा मेहनत करके मैंने इजीली इजी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करी है, तो video को कंप्लीट देखना। देखो तो जो animal kingdom है हमारा, जो animal kingdom है उसको दो तरीके से डिवाइड किया गया है, दो चीज़ों में डिवाइड किया गया है, ठीक है। उसको देखो कौन कौन से, या तो जो एनिमल्स हैं वो हमारे यूनिसेलुलर होंगे या तो हमारी जो एनिमल्स हैं वो मल्टी सेलुलर होंगे। तो जो animal kingdom है उसको दो सब किंगडम्स में डिवाइड किया गया है, या तो यूनिसेलुलर होंगे या मल्टी सेलुलर। या तो वो सिंगल सेल से बने होंगे तो यूनिसेलुलर, अगर एक से ज़्यादा सेल से बने तो मल्टी सेलुलर, ठीक है। ये तो हमारे हो गए किंगडम के सब किंगडम्स। अब आगे इन किंगडम्स को फिर फाइलम्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो जो animal kingdom है पहले उसको दो सब किंगडम्स में डिवाइड किया, फिर उन दो सब किंगडम्स को आगे फाइलम्स में डिवाइड किया, ठीक है। तो जो यूनिसेलुलर एनिमल है उसको सिर्फ एक सिंगल फाइलम में रखा गया है। तो ये मैं आपको लूसेंट की बुक से ही निकाल के बता रही हूँ, बाद में हम इनको सेपरेटली एक एक को डिस्कस करेंगे और इनके अंदर कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी, उनको भी एक बार जल्दी से डिस्कस करेंगे। पहले हम इसको समझ लेते हैं अच्छे से, ठीक है, क्या है इसका पूरा का पूरा animal kingdom दो सब किंगडम्स में डिवाइड है, यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर में। यूनिसेलुलर एनिमल्स वो होते हैं जो सिंगल सेल से बने हैं और मल्टी सेलुलर वो होंगे जो एक से ज़्यादा सेल से बने हैं, ठीक है। और मल्टी सेलुलर को हम मीटाजोन्स भी बोलते हैं, ठीक है। अब यूनिसेलुलर को सिर्फ सिंगल फाइलम में रखा गया है, वो है प्रोटोजोआ। और मल्टी सेलुलर जो एनिमल्स हैं उनको कौन कौन से फाइलम में रखा गया है, पहला है porifera. 9 फाइलम्स में मल्टी सेलुलर को रखा गया है, यानी कि animal kingdom को टोटल 10 फाइलम्स में डिवाइड किया। एक फाइलम तो आता है सिर्फ यूनिसेलुलर में, सिर्फ एक फाइलम आता है जो कि है प्रोटोजोआ, और जो मल्टी सेलर है वो 10, बाकी के जो 9 बचे फाइलम है वो मल्टी सेलर में आते हैं। पहला हुआ porifera, अगला हुआ coelenterata, platyhelminthes, aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata और कॉर्डेटा। ठीक है, तो पिछली जो video करी थी हमने, जो पिछली video थी उसमें हमने प्रोटोजोआ को डिस्कस कर लिया था और यहाँ तक चार इनको डिस्कस कर लिया था। टोटल फाइव फाइलम्स को हमने डिस्कस किया था, लेकिन आज की video में हम दोबारा से उनको डिस्कस करेंगे। ठीक है, एक बार जल्दी से देखो आगे समझ में। एनिमल्स को पहले दो सब किंगडम्स में डिवाइड किया, यूनिसेलर और मल्टीसेलर में, और फिर यूनिसेलर में सिर्फ एक फाइलम को रखा प्रोटोजोआ, और मल्टीसेलर में हमने रखा बाकी के नौ फाइलम को, porifera, coelenterata, platyhelminthes, aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata and Chordata. ठीक है, क्लियर है ये चीज़। अब आगे देखो, जो ये कॉर्डेटा वाला है अपना, जो अपना कॉर्डेटा था लास्ट मल्टी सेलुलर में लास्ट जो फाइलम था टेंथ फाइलम कॉर्डेटा, उसको भी आगे पांच ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। उसको भी आगे पांच ग्रुप्स में डिवाइड किया है। पहला है पाइसिस, अगला है एम्फीबिया, रेप्टीलिया, एव्स एंड मैमेलिया। तो हम इनको सबको अलग अलग से भी डिस्कस करेंगे, ये मत सोचना बस मैं ऊपर ऊपर से बता रही हूँ। एक बार जल्दी से मैं आपको ओवरव्यू देना चाहती हूँ classification की किस तरीके से किया है। ठीक है, फिर आगे हम इनको सिंगल सिंगल करके अच्छे से भी एक बार डिस्क्राइब करेंगे। ठीक है, देखो आगे समझ में जो लास्ट वाला कॉर्डेटा था, जो देखो इसमें जो लास्ट वाला ये वाला कॉर्डेटा था, एक मिनट देखो ये एनिमल्स था, दो सब किंगडम्स में डिवाइड किया था, फिर आगे इनमें किया था। तो जो लास्ट वाला कॉर्डेटा था मल्टी सेलर का लास्ट, उसको आगे किस में डिवाइड किया है एक बार उसको देख लो जल्दी से। आगे उसको पांच ग्रुप्स में डिवाइड किया, पाइसिस, एम्फीबिया, रेप्टीलिया, एव्स और मैमेलिया। ठीक है, फिर जो बचा हुआ कॉर्डेटा का भी लास्ट मैमेलिया था, उसको भी हमने आगे तीन ग्रुप्स में डिवाइड किया, वो है प्रोटोथेरिया, मीटाथीरिया और यूथेरिया। अब जल्दी से इनको एक बार डिस्कस करेंगे कि कौन से को कैसे क्लासीफाई किया है, क्यों क्लासीफाई किया है, किस बेस पे क्लासीफाई किया है। ठीक है, तो आपको जल्दी से ओवरव्यू तो मिल ही गया होगा कि किस तरीके से क्लासीफाई किया है। मैंने बहुत ईजी लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करी है, तो अगर आप चाहो तो इस नो-, नोट्स के स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो ताकि बाद में आपको रिवाइज करने में classification में ईजी हो जाए। ठीक है, या आप खुद के नोट्स बना सकते हो जिससे आप जल्दी से रिवाइज कर पाओ। ठीक है, तो देखो सबसे पहला था यूनिसेलुलर, तो एनिमल में सबसे पहले यूनिसेलुलर में प्रोटोजोआ है, तो हम सबसे पहले किसको पढ़ेंगे, प्रोटोजोआ को पढ़ेंगे, उसके बाद फिर बारी बारी से सारों को पढ़ेंगे। प्रोटोजोआ देखो, प्रोटोजोआ Phylum protozoa के मेन फीचर क्या है, क्योंकि वो यूनि एक तो यूनिसेलुलर में आता है। ये पहले पांच में पहले डिस्कस कर चुकी थी, तो इनको मैं जल्दी जल्दी कराऊंगी और बाकी वालों को फिर थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में कराऊंगी। तो आप पिछली video देख लेना अगर इन पांचों को डिस्कस कर मतलब डिटेल में आपको स्टडी करना है तो जल्दी जल्दी फिर भी मैं एक बार करा देती हूँ रिविजन। ये सिंगल सेल से बने होते हैं, इनमें There is one or more nuclei cytoplasm में, साइटोप्लाज्म में एक या एक से ज़्यादा न्यूक्लियस भी हो सकता है और ये पैरासिटिक भी हो सकते हैं, फ्री लिविंग भी हो सकते हैं, ठीक है। और जितनी भी एक्टिविटीज़ होती है यानी कि खाना खाना, डाइजेस्ट करना, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, रिप्रोडक्शन, सारा का सारा उस सिंगल सेल की सिंगल सेल में ही होता है। रेस्पिरेशन और excretion take place by diffusion. Diffusion वगैरह सारे की हम पिछली वीडियोज़ में कर चुके हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहें। तो आगे देखो एग्जाम्पल इसके क्या है, अमीबा है, यूग्लेना है और ट्राइपेनोसोमा है। तो एक बार जल्दी से इनको देख लेते हैं कि प्रोटोजोआ के अंदर कौन कौन से आते हैं। तो कुछ बच्चों ने मतलब कहा था कमेंट सेक्शन में कि मैम उससे फ़ोटोज़ के थ्रू करा देना, थोड़ा सा पिक्स के थ्रू, तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ पिक्स भी। तो और भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कुछ आप मेरे से पूछना चाहते हैं या कुछ चाहते हैं कि वीडियोज़ में कोई प्रॉब्लम आ रही है, समझ नहीं आ रहा, या कुछ भी आप और ज़्यादा इनको डिस्क्राइब करना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो। मैं कोशिश करती हूँ कि सारे के सारों का जवाब दूँ या फिर जो आपने लिखा है उसको video में भी डिस्कस करूँ। तो उन्होंने बोला था कि पिक्स के थ्रू समझा दो, तो पिक्स के थ्रू समझा रही हूँ। प्रोटोजोआ में कौन कौन से आ रहे हैं, सिंगल सेल वाले कौन कौन से हैं, जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, यूग्लेना होगा, ठीक है, ये इस तरीके के होते हैं प्रोटोजोआ में, ठीक है। अगले फाइलम पे चलते हैं। अगला फाइलम देखो, अगला देखो, एक मिनट, एनिमल्स था, एनिमल्स में यूनिसेलर और प्रोटोजोआ ये हमारा कवर हो गया। फिर मल्टी सेलर में सबसे पहला आया porifera, उसके बाद फिर सीली, ऐसे हम लाइन वाइज करेंगे, ठीक है। porifera करेंगे, porifera की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं देखो। porifera की प्रॉपर्टीज देखो, all animals of this group are found in marine water and bear pores on body. सारे के सारे जो एनिमल्स हैं इस ग्रुप के वो किस में मिलते हैं, सी का जो वाटर होगा, मेराइन वाटर जो है उसमें मिलते हैं और उनके पूरी की पूरी बॉडी पे पोर्स होते हैं, यानी कि पूरी बॉडी पे छेद होते हैं। मल्टी सेलर एनिमल्स होते हैं लेकिन जो सेल्स हैं वो टिश्यूज नहीं बनाते। बहुत सारे पोर्स होते हैं, उन पोर्स को हम बोलते हैं ओस्टिया, जो कि उनकी बॉडी वॉल पे मिलते हैं। स्केलेटन जो है वो मिनट स्केलेटन जो है वो मिल मिनट कैलकेरियस और या फिर सिलिकॉन स्पाइकल्स की बनी होती है। यह जो है porifera भी हम पिछली video में डिस्कस कर चुके थे। एग्जाम्पल इसका क्या हो सकता है, साइकोन हो सकता है, स्पॉन्ज हो सकता है। और जो स्पॉन्जेस है वो साउंड एब्जॉर्बर का काम करते हैं। तो ये स्पॉन्ज जो है ये भी क्या होते हैं, एनिमल्स होते हैं। और ये कौन से फाइलम में आते हैं, porifera में। अब स्पॉन्ज से याद आया, इस बंदे को तो आप जानते ही होंगे, ठीक है, इसको जानते हो ना सारे के सारे, याद है कौन है ये, स्पॉन्ज बॉब स्क्वायर पैंट्स। हम कार्टून देखा करते थे ना बचपन में। देखो मैं तो इसको अच्छे से जानती थी, आप भी जानते होंगे शायद। तो स्पॉन्ज बॉब स्क्वायर पैंट्स है ये, कार्टून में दिखाया हुआ है कि भैया पानी के अंदर रहता था, पानी के अंदर सारे काम करता था। एक्चुअली में ये क्या है, ये एक एनिमल है, ठीक है, सी लिविंग एनिमल है, उन्होंने बिल्कुल सही दिखाया है। अब एक्चुअली में इसकी शक्ल कैसी होती है वो भी देख लो, ये तो कार्टून उन्होंने बना रखा है, एक्चुअली में दिखने में ऐसा होता है।
देखो ये ऐसा होता है, ठीक है। अब इसको देख के तो एक बार तो लग रहा है कि भाई ये प्लांट है, इसको देख के एक बार तो लग रहा है कि ये प्लांट है, लेकिन ये है क्या, ये एनिमल ही है। ये कौन से एनिमल है, ये स्पॉन्ज होते हैं, ये स्पॉन्ज एनिमल्स होते हैं और ये किसका काम करते हैं, साउंड एब्जॉर्बर का भी काम करते हैं। तो आगे आपको समझ में ये क्या है, ये स्पॉन्ज बॉब स्क्वायर पैंट्स एक्चुअली में दिखता कैसा है, इसको भी देख लो एक बार, ठीक है। अब आगे चलो अगले पे चलते हैं। अगला है हमारे पास coelenterate है, उसमें मेन फीचर उसके क्या होते हैं, coelenteron is present inside body. Coelenteron होता है एक बॉडी कैविटी इसके अंदर प्रेजेंट होती है, बॉडी कैविटी इसके अंदर प्रेजेंट होती है, यानी कि बॉडी कैविटी का मतलब उसके अंदर खाली स्पेस होता है, ठीक है। Tissue grade organisation, first tissue grade organisation start हो जाती है, यानी कि सेल्स मिलकर टिश्यू बनाना स्टार्ट कर देते हैं। एनिमल्स एक्वेटिक होते हैं, यानी कि पानी में रहते हैं, और डाइप्लोब्लास्टिक स्किन जो है वो दो लेयर में डिवाइड होती है, ठीक है। माउथ के पास कुछ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, माउथ के पास थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, उनको टेंटिकल्स बोलते हैं, ये आप पिक्चर में देख लोगे। और जो किस काम आते हैं, फूड को होल्ड करने के, फूड को पकड़ के खाने के काम आते हैं। बॉडी जो है वो रेडियली सिमिट्री सिमिट्रिकल होती है इस तरीके से। और स्पेशलाइज नाइडोब्लास्ट सेल जो है मैंने बताया था पिछली video में, एक्सप्लोजिव सेल्स होते हैं जो कोई उनके अगर ऊपर हमला कर रहा है उससे बचने के और खाने को पकड़ने के ही काम आते हैं ये भी, ठीक है। Help in catching the food. Example इसके क्या होंगे, हाइड्रा, जेलीफिश और सी एनिमोन, ठीक है। इनकी एक बार शक्ल जल्दी से देख लेते हैं। तो देखो ये अपना हाइड्रा है और ये है अपनी जेलीफिश। देखो ये जो है ये, ये खाने को पकड़ के खाने में हेल्प करते हैं। इसमें भी देखो ये तो ये जो स्ट्रक्चर बने हैं इन्हीं को हमने क्या बोला है, टेंटिकल्स। इन्हीं को क्या बोला है, टेंटिकल्स बोला है, ठीक है। क्लियर है ये चीज़, क्लियर है ना। अब आगे देखो अगला वाला, ये तो हम पिछली video में कर चुके हैं इसलिए मैं जल्दी जल्दी करा रही हूँ। देखो फाइलम अगला है platyhelminthes. इसके मेन फीचर क्या होते हैं, फ्लैट वॉर्म। पिछली video में भी मैंने आपको बताया था फ्लैट, इतने फ्लैट होते हैं जैसे अपनी रिबन होती है ना, एक ऐसे इस तरीके के होते हैं ये। ट्राइप्लोब्लास्टिक तीन लेयर में होती है स्किन, नो बॉडी कैविटी, इनके अंदर कोई भी खाली स्पेस या कोई बॉडी कैविटी होती नहीं, भाई ये बिल्कुल फ्लैट है तो इनके अंदर खाली स्पेस कहाँ से होएगा, ठीक है, कैविटी कहाँ से होएगी। और डोर्सो वेंट्रिकली फ्लैटेंड एनिमल बिल्कुल फ्लैट होते हैं। एनिमल एलिमेंट्री जो कैनाल होती है अपनी उसकी सिर्फ सिंगल ओपनिंग होती है, यानी कि मुंह की जगह ओपनिंग होती है खाली, और एनस जो है जहां से वेस्ट मटेरियल निकलता है वो इनमें प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। एक्सक्रीशन किसके थ्रू होती है, फ्लेम सेल्स के थ्रू होती है। ना तो इनके अंदर कोई स्केलेटन होती, ना रेस्पिरेटरी ऑर्गन, ना सर्कुलेटरी सिस्टम। और ये हर्मोफ्रोडाइट एनिमल होते हैं। हर्मोफ्रोडाइट एनिमल्स मैंने पिछली video में बताया था, जिनमें रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम होता है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम वो होता तो है लेकिन पूरी तरह डेवलप्ड नहीं होता। जो अपना रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है वो सेमी डेवलप्ड होता है, पूरी तरीके से डेवलप्ड नहीं होता, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है इसके, प्लेनेरिया है, लीवर फ्लूक, टेप फॉर्म है। इसके इसकी एक बार जल्दी से शक्ल देख लो। तो देखो फ्लैटेंड एनिमल देखो इस तरीके से होते हैं ये, ये अपना प्लेनेरिया है, ये, ये देखो इसको देखो लग रहा है ना एकदम रिबन जैसा, ठीक है, इतने ज़्यादा फ्लैट होते हैं ये। अगर नहीं यहाँ से भी पता चल रहा कि किस तरीके का इनका स्ट्रक्चर होता है। एक थ्री डी मैंने आपके लिए पिक्चर रखी हुई है, इसको एक बार देखो, यहाँ से आपको पता चल रहा होगा कितने मतलब कितने ज़्यादा फ्लैट होते हैं, बिल्कुल प्लेन। तो ये आपको प्लेनेरिया की फ़ोटो दिखाई है, प्लेनेरिया की, और ये भी किसके अंडर आता है, ये ये अपना किसके अंदर आता है, platyhelminthes के अंदर, ठीक है। क्लियर हो गया ये कैसे होते हैं, आगे चलो जल्दी से, ठीक है। तो जो एक डिजीज़ है, डिजीज़ है टाइनासिस, वो किसके द्वारा कोज की जाती है, टेप वॉर्म के द्वारा कोज की जाती है। और कब क्यों होती है, जब हम आधा कच्चा खाना खाते हैं, पूरा पका हुआ खाना नहीं खाते। तो अगले फाइलम पे चलते हैं। अगले फाइलम के मेन फीचर है राउंड वॉर्म। ये मतलब राउंड वॉर्म होते हैं, यानी कि कीड़े टाइप के होते हैं, जैसे हम कीड़े समझते हैं ना, लंबे लंबे गोल, मतलब लंबे लंबे से कीड़े होते हैं, लॉन्ग होते हैं, सिलेंड्रिकल, अनसेगमेंटेड। अनसेगमेंटेड यानी कि मान लो ये अपना एक कीड़ा है, इसकी बॉडी जो है वो इससे पार्ट्स में डिवाइड नहीं होती, सिंपल पूरा का पूरा एक कीड़ा होता है ये, ठीक है। आगे देखो बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है, बायलेटरल सिमेट्रिकल यानी कि बीच में से काट दो तो दोनों तरफ का सेम रहेगा। ट्राइप्लोब्लास्टिक, इसकी भी बॉडी जो है वो तीन लेयर में, उसकी भी स्किन तीन लेयर की होती है। एलिमेंट्री कैनाल जो है कंप्लीट होती है, यानी कि माउथ की तरफ से भी खुला होता है और लास्ट में, ठीक है, और माउथ की तरफ से भी खुला है और एनस की तरफ से भी खुला है, ठीक है। तो इसका मतलब माउथ और एनस दोनों प्रेजेंट है। कोई भी सर्कुलेटरी सिस्टम या रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होता, लेकिन जो नर्वस सिस्टम है वो डेवलप्ड होता है। एक्सक्रीशन किसके थ्रू होती है, एक्सक्रीशन इनकी होती है प्रोटोनेफ्रीडिया के थ्रू, और यूनिसेक्सुअल होते हैं ये, ठीक है। मोस्ट फॉर्म जो है वो पैरासिटिक होते हैं, लेकिन कुछ जो है वो फ्री लिविंग भी होते हैं जो सॉइल और वाटर में रहते हैं। पैरासिटिक वगैरह पहले मैं डिटेल में बता चुकी हूँ, पिछली video देख लेना, ठीक है। आगे देखो राउंड वॉर्म, जैसे कि इसके एग्जांपल है एस्कैरिस, थ्रेड वॉर्म, वुचेरिया। इस और एक जो ये एस्कैरिस है ये एक और डिजीज कोज करता है एस्कैरियासिस ह्यूमन के अंदर, और ये किस में पाया जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जाता है हमारी मेंस की, ठीक है। जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है उसमें मिलता है ह्यूमंस की। आगे देखो कैसा होता है ये, इस तरीके के कीड़े होते हैं ये, ठीक है, इस तरीके के कीड़े इसके अंदर आते हैं, ठीक है। आगे देखो अगले में चलते हैं। अगला है फाइलम एनालिडा। देखो यहाँ तक मैं पिछली video में करा चुकी थी, ये मैंने आज की video में आपको कराना ही था। देखो इसके मेन फीचर क्या होते हैं, एनुलस बॉडी बियरिंग रिंग। देखो एनुलस का मतलब यहाँ पे क्या है, ये थोड़ा डिटेल में करेंगे क्योंकि ये मैं आपने आपको अभी तक नहीं करा है। एनुलस का मतलब है यहाँ पे सर्कुलर, सर्कुलर, ठीक है, सर्कुलर बॉडी होती है जैसे रिंग की शेप में, ठीक है, इस तरीके की बॉडी होती है इनकी। लॉन्ग होते हैं, थिन होते हैं, सॉफ्ट होते हैं और मेटामेरिकली सेगमेंटेड। मेटामेरिकली सेगमेंटेड का मतलब क्या है, मान लो ये अपना एक कीड़ा है, ठीक है, ये इस तरीके से सेगमेंट्स में डिवाइड होगा, पार्ट्स में डिवाइड होगा कि इसका जो सेल्स और टिश्यू है वो बार बार रिपीट हो रहे हैं हर सेगमेंट में, ठीक है, क्लियर है ये चीज़। ये इस तरीके से सेगमेंट्स में डिवाइड होता है, ठीक है। फोटो जब देखोगे तो और क्लियरली समझ आएगा। लोकोमोशन का मतलब होता है मूवमेंट। मूवमेंट किसके थ्रू होती है, सेटे के थ्रू, और जो किसके बने होते हैं वो चिटिन के बने होते हैं। अब ये क्या, ये क्या होता है, ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर। ये सेटे क्या होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर, थिन पतले पतले से स्ट्रक्चर होते हैं, और ये किसमें हेल्प करते हैं, इनको मूवमेंट में हेल्प करते हैं, जिसकी वजह से हिल डुल पाते हैं, ठीक है।
ये फोटो पिछले वाले की थी। एलिमेंट्री कैनाल जो है वो वेल डेवलप्ड होती है। रेस्पिरेशन या नॉर्मली तो स्किन के थ्रू होता है, लेकिन कुछ एनिमल्स में गिल्स के थ्रू भी होता है। जैसे अपने अंदर लंग्स होते हैं, इनके अंदर गिल्स होते हैं, ठीक है। नर्वस सिस्टम नॉर्मल होता है और ब्लड का कलर कैसा होता है, इनका रेड होता है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे ब्लड तो भैया रेड ही होता है, नहीं, आधे एनिमल्स में ब्लड का कलर ब्लू भी होता है, वो भी हम पढ़ेंगे। तो एनालिडा में जो ब्लड है वो रेड कलर का होता है, ठीक है। एक्सक्रीशन किसके थ्रू होता है? एक्सक्रीशन इनका होता है नेफ्रीडिया के थ्रू। और जो ये नेफ्रीडिया ये क्या होता है? ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है। ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होगा, यानी कि एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, एक तरह से वो ओपन होता है, वहाँ से जो वेस्ट मटेरियल है वो इनका रिमूव हो जाता है, ठीक है। True coelom is present. Coelom का मतलब है यहाँ पे कैविटी यानी कि खाली स्पेस, इसमें भी ट्रू बॉडी कैविटी यानी कि खाली स्पेस मिलता है। ये यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं, बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं। एग्जाम्पल इसका अर्थवॉर्म, अर्थवॉर्म को सारे जानते ही हो, लीच, लीच को भी जानते होंगे, ठीक है। वो ब्लैक कलर की होती है ना, वो दिखती भी है, मतलब इजीली मिल जाती है, बाकी फ़ोटो में आपको दिख ही जाएगी, ठीक है। हमारे हरियाणा में तो उसको जोंक बोलते हैं, ठीक है, आपकी लैंग्वेज में पता नहीं क्या बोलते होंगे। एक बार देखो, there are four pairs of heart in earthworm. Earthworm में चार पेयर होते हैं हार्ट के, ठीक है। आगे एक बार इनकी जल्दी से देखते हैं आगे। देखो एनालिडा में किस तरीके के एनिमल्स मिलते हैं, इस तरीके के होते हैं, देखो, ठीक है। ये देखो हेयर लाइक स्ट्रक्चर है मूव करने के लिए। आगे एक बार उसको भी दिखा देती हूँ जल्दी से लीच को। ये देखो, ये पास की फोटो है, देखो यहाँ से पता चल रहा है ये लेयर, देखो ये सेगमेंट्स में डिवाइड है, दिख रहा है ना, लाइनें बनी हुई हैं, ये सेगमेंट सेगमेंट्स में डिवाइड है। और ये ऊपर ऊपर से नहीं, पूरा का पूरा जो है वो पूरा का पूरा मतलब डिवाइड होता है, अंदर तक गई होती है ये सेगमेंट्स बिल्कुल, ठीक है। आगे देखो, आगे है Phylum आर्थ्रोपोडा। Phylum आर्थ्रोपोडा, इसके मेन फीचर क्या है? जॉइंटेड लेग्स। अब यहाँ पे जॉइंटेड लेग्स में ना काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इवन जब पहली बार नाइन्थ क्लास में पढ़ते हैं ना हम, ये क्लासिफिकेशन का टॉपिक नाइन्थ क्लास में आता है साइंस में, तो जब ये जॉइंटेड लेग्स वगैरह पढ़ाते हैं तो वहाँ पे पहले मेरे को लगता था कि इनकी क्या मतलब जो दोनों टांगें वो आपस में जुड़ी हुई होती हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। जॉइंटेड लेग का मतलब एक्चुअली में क्या होता है, इसको एक बार समझ लो, तुम भी कंफ्यूज ना हो जाना। जॉइंटेड लेग्स का मतलब होता है जो एक टांग है, एक लेग है, वो मतलब कितनी जगह उसमें जॉइंट आ रहा है। जैसे अपनी जो लेग है उसमें एक जगह जॉइंट आ रहा है जिसको नी बोलते हैं हम, ठीक है। ऐसे ही इनकी जो लेग होती है उसमें भी बीच में ऐसे जॉइंट आता है, उसका मतलब जॉइंटेड लेग है। जॉइंटेड लेग का ये मतलब नहीं है कि दोनों टांगें आपस में जुड़ी होंगी, समझ गए बात। एक ही टांग में कितनी जगह जॉइंट आ रहा है जो इनको अच्छे से हिलने डुलने में उठ मतलब हेल्प करे, तो वो होती है जॉइंटेड लेग्स का मतलब, ठीक है। बॉडी को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करा है, हेड में, थोरैक्स में, एब्डोमन में, ठीक है। बॉडी Is covered with a thick chitinous exoskeleton, ठीक है। चीटिन एक सब्सटेंस होता है अपना, थिक का मतलब है मोटा, चिटीनियस का मतलब चीटिन से बनी होती है, एक्सो का मतलब बाहर और स्केलेटन का मतलब आपको पता ही है हड्डी, ठीक है। इस तरीके की इनकी बॉडी होती है, बॉडी के ऊपर एक स्केलेटन बनी होती है जो कि चिटिन से बनी होती है। लेग कैसी है, जॉइंटेड मैंने समझा दिया। और सर्कुलेटरी सिस्टम है open type circulatory system. Open type circulatory system का क्या मतलब है? ओपन टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब है जैसे अपनी बॉडी में वेन्स एंड आर्टरीज होती हैं, ठीक है, वेन्स और आर्टरीज होती हैं अपनी बॉडी में, ठीक है, जिनको हम हिंदी में नसें बोलते हैं। तो वो तो होता है क्लोज टाइप का, क्लोज होगा वो, क्योंकि जो हमारा ब्लड है वो सिर्फ उन नसों में से फ्लो कर रहा है, ठीक है। ओपन टाइप का मतलब है कोई उनके लिए नस वगैरह नहीं है, ना आर्टरीज है ना वेन्स है, मतलब ब्लड पूरी बॉडी में ऐसे ही फ्लो कर रहा है, उसके लिए कोई पर्टिकुलर ट्यूब्स वगैरह नहीं है, ठीक है, सारे ऑर्गन्स में ऐसे ही जा रहा है, इसका मतलब ओपन टाइप हुआ। बॉडी कैविटीज़ जो इसके अंदर होती है, बॉडी के अंदर जो कैविटीज़ हैं, स्पेस है, उनको बोलते हैं हीमेकॉइल, ठीक है। और ट्रैकिया हो गया, लंग्स हो गए, बॉडी सरफेस जो हो गया वो किसके लिए यूज़ होते हैं, रेस्पिरेशन के लिए यूज़ होते हैं। और ये क्या है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं। दीज आर मेनली यूनिसेक्सुअल ही होते हैं ये ज़्यादातर, और फर्टिलाइजेशन जो है वो बॉडी के अंदर होता है, ठीक है। क्लियर है ये चीज़। आगे देखो, जो आर्थ्रोपोडा है, आर्थ्रोपोडा वो लार्जेस्ट फाइलम है एनिमेलिया का। एनिमेलिया में टोटल टेन फाइलम है, जिनमें से वन तो है यूनिसेलर के लिए और नो है जो है मल्टी सेलर के लिए, ठीक है। और जो सबसे बड़ा फाइलम है उसमें से वो है आर्थ्रोपोडा, ठीक है। जो देखो नोट देखो, there are six feet and four wings in insect. जो इंसेक्ट्स होते हैं कीड़े, उसमें छः तो पाँव होते हैं उनके और चार क्या होते हैं, विंग्स होते हैं, ठीक है। थर्टीन चैम्बर हार्ट मतलब थर्टीन चैम्बर हार्ट होता है कॉकरोच के अंदर। और आंट जो है वो एक सोशल एनिमल है जो लेबर डिवीजन को रिफ्लेक्ट करती है। ये इतना ज़्यादा मतलब मेरे को लगता नहीं है ये ये दोनों पॉइंट एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। टर्माइट भी एक सोशल एनिमल है जो कॉलोनी में रहता है, यानी कि ग्रुप्स में रहता है, और लेबर डिवीजन को करते हैं, यानी कि हमें मिल बांट के काम करना चाहिए आधा आधा, ठीक है। अगर देखो, the main excretory organ of insects are Malpighian tubules. तो ये जो है एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है इंसेक्ट्स का, यानी कि इसके थ्रू जो है अपना वेस्ट प्रोडक्ट जो है इंसेक्ट्स बाहर निकालते हैं, ठीक है। और सिल्क जो है वो किससे मिलता है हमें, प्यूपा ऑफ सिल्क वॉर्म से मिलता है, ये हमें पता ही है, ठीक है। आगे देखो, अब ये आर्थ्रोपोडा के कुछ कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे कि एक तो बीटल हो गया, ठीक है, कॉकरोच इसके अंदर आता है, ठीक है, ये आर्थ्रोपोडा के एग्जाम्पल है, ठीक है, एक बार इनको देख लेना। जैसे इन, देखिए इसकी अगर हम लेग्स की बात करें तो इसकी लेग्स इस तरीके से हैं, ठीक है, इसकी लेग्स इस तरीके से है। जो यहाँ पे ये जॉइंट आया है इसकी वजह से हमने इसको बोला था जॉइंटेड लेग्स, ठीक है। आगे देखो, अगला है फाइलम मोलस्का। मोलस्का के मेन फीचर क्या होते हैं, इनकी बॉडीज जो है वो सॉफ्ट होती हैं, बॉडी सॉफ्ट होती है और किस में डिवाइड होती है, हेड में और मस्कुलर फुट में। जो फुट होते हैं वो मस्कुलर होते हैं। Mantle is always present in it. अब देखो मेंटल क्या होता है मोलस्का के अंदर, मेंटल जो है वो एक मसल्ड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, एक मसल्ड स्ट्रक्चर।
जिसके अंदर इसके सारे के सारे जो ऑर्गन्स हैं वो प्रोटेक्ट होते हैं, ठीक है। Which secretes a hard calcareous shell around body, और जो हार्ड एक शेल बना देता है बॉडी के अराउंड, ठीक है। एलिमेंट्री कैनाल डेवलप्ड होती है, रेस्पिरेशन किसके थ्रू होता है, गिल्स के थ्रू या फिर टिनिडिया के थ्रू। और ब्लड जो है, देखो मैंने बताया था ना एक ब्लू कलर वाला भी आएगा, ब्लड के अंदर एक ब्लू कलर की रेस्पिरेटरी पिगमेंट होती है, उसको हम बोलते हैं हीमोसाइनिन, ठीक है। हीमोसाइनिन जो है वो एक ब्लू कलर की रेस्पिरेटरी पिगमेंट होती है, जैसे हमारे ह्यूमंस के अंदर हीमोग्लोबिन होती है रेड कलर की रेस्पिरेटरी पिगमेंट, ऐसे ही इसके अंदर ब्लू कलर की होती है, ठीक है। और देखो excretion take place through kidneys, और इसके अंदर किडनीज आ गई जिसके थ्रू एक्सक्रीशन होता है, ह्यूमन में भी किडनीज के थ्रू ही होता है एक्सक्रीशन। एग्जाम्पल इसके क्या होंगे, पीला, ऑक्टोपस एक्सेट्रा, ठीक है। इसके एक बार जल्दी से फोटो देख के आगे चलते हैं। अच्छा पहले फोटो बाद में देखेंगे। एक और चीज़ है, देखो मोलस्का के कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं और उनके कॉमन नेम हम उन्हें क्या बोल देते हैं। एप्लीसिया को हम बोलते हैं सी रैबिट, डोरिस को बोलते हैं सी लेमन, ऑक्टोपस को बोलते हैं डेविल फिश और सेपिया को बोलते हैं हम कटल फिश। ये कुछ कॉमन नेम है जो हम उनको बोल सकते हैं। और देखो जो ये हेलियोटिस है ये भी एक एनिमल का नाम है, ये फाइलम मोलस्का के अंदर आता है। और एक जो हीमोसाइनिन हमने ब्लू कलर की रेस्पिरेटरी पिगमेंट की बात करी है, तो ये ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करती है, ठीक है। Oxygen transport metalloprotein containing two atoms of copper found in the blood of Mollusca. तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ ये जो है ये क्या करती है, ऑक्सीजन को ट्रांसफर ट्रांसपोर्ट करते हैं और मतलब प्रोटीन्स को ट्रांसपोर्ट करती है। मेटलो प्रोटीन का क्या मतलब हो, उन प्रोटीन्स में मेटल है, यानी कि दो एटम कॉपर के होते हैं ब्लड में, ठीक है। अगर देखो Mollusca is the second largest phylum of animal, first largest phylum of animal कौन है, आर्थ्रोपोडा, और सेकंड लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है, मोलस्का, ठीक है। इनमें सबसे ज़्यादा एनिमल्स मिलते हैं। अगला देखो, अब एक बार इसकी फोटोज देखो, जैसे कि ये ऑक्टोपस है, ठीक है, ये है, ये इसके एग्जाम्पल है, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला है फाइलम एकिनोडर्मेटा। फाइलम एकिनोडर्मेटा की स्पाइनी स्किन, स्पाइनी स्किन का मतलब है जैसे कि इस तरीके की स्किन है, उसके ऊपर इस तरीके के कुछ स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर है, कुछ तीखे स्ट्रक्चर, ठीक है। All the animals of this group पर मेराइन, मेराइन यानी कि वो आ, उसमें रहते हैं, ये सी में रहते हैं। Water vascular system is present, water के लिए वैस्कुलर सिस्टम है जो वाटर को ट्रांसपोर्ट कर सकता है बॉडी में। और एक ट्यूब फीट फॉर लोकोमोशन, और लोकोमोशन के लिए एक ट्यूब है, यानी कि मूवमेंट के लिए एक ट्यूब है इनके अंदर। Taking food which work as sensory organ, और ये क्या करते हैं, फूड वगैरह को लेने का काम करते हैं, और ये एक सेंसरी ऑर्गन का भी काम करते हैं। सेंसरी ऑर्गन जो कुछ सेंस कर सकते हैं, जैसे हमारी नोज़ है, आइज है, स्किन है, ठीक है। ब्रेन जो है वो नर्वस सिस्टम में डेवलप्ड नहीं होता, ब्रेन नहीं होता इनके पास। और एक there is a special cavity for regeneration, एक रीजनरेशन की कैविटी होती है। रीजनरेशन का क्या मतलब हुआ, जैसे इसके अंदर आती है स्टारफिश, तो मान लो स्टारफिश अपने इस तरीके से है, तो अगर हम स्टारफिश को यहाँ से कट कर देंगे तो रीजनरेशन का मतलब है यहाँ पे भी नई ये मतलब जो उसकी आर्म काटी थी वो उग जाएगी, और जो ये नई इतनी सी आर्म कट के साइड पड़ गई थी इससे भी एक नई स्टारफिश बन जाएगी, ठीक है। रीजनरेशन का ये मतलब होता है अगर आप बीच में से काट दोगे इससे भी एक नई स्टारफिश बन जाएगी और इससे भी एक नई स्टारफिश बन जाएगी, ये रीजनरेशन का मतलब होता है। एग्जाम्पल है starfish, sea urchin, sea cucumber और ब्रिटल स्टार्स, ठीक है। एक बार जल्दी से इनकी शक्ल देख लेते हैं, तुम भी दिखा दो भाई अपनी शक्ल। देखो ये कुछ एग्जाम्पल हैं एकिनोडर्मेटा के, तो यहाँ से हमें पता लग रहा है, देखो ये स्पाइंस हैं, ये उठे हुए ये स्पाइंस है, इसकी बॉडी के ऊपर भी स्पाइंस हैं, इसके ऊपर भी है, इसमें भी दिख रहे हैं, ठीक है, इसमें भी हैं, सारों के सारों में इनमें स्पाइंस होते हैं, कुछ में क्लियर दिख जाते हैं, कुछ में छोटे छोटे होते हैं। देखो इसको भी अगर ध्यान से देखोगे ना, इसकी बॉडी पे भी ये डॉट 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 जो दिख रहे हैं वो क्या है, वो स्पाइंस ही हैं, ठीक है, क्लियर है ये चीज़। और देखो अब हमारा जो है, एक मिनट, हमारा जो है एनिमल किंगडम हम पढ़ रहे थे जो, उसमें यूनिसेलुलर एनिमल में प्रोटोजोआ हो चुका है, porifera हो गया, coelenterate हो गया, platyhelminthes ये हो गया, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, एकिनोडर्मेटा, सिर्फ बचा है कोर्डेटा। और कोर्डेटा के फिर आगे, कोर्डेटा के आगे जो पार्ट्स हैं पाइसिस हो गया, एम्फीबिया, रेप्टीलिया, एव्स, मैमेलिया, और इसके आगे तीन पार्ट। ये जो है हम कल की क्लास में करेंगे। आज की क्लास मेरे ख्याल से आपको समझ आ गई होगी क्योंकि मैंने बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करी है, नोट्स के थ्रू भी समझाया है, फोटोज़ के थ्रू भी समझाया है। अगर आपको video पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, और अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या कुछ आप और ज़्यादा चाहते हो कि वीडियोज़ में कुछ चेंज किया जाए वो भी आप बता सकते हो। और अगर आपको video समझ आई है तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। और अगर आपने अभी तक हमारी पिछली video नहीं देखी है अभी तक तो उनको क्या करना है, उनको भी देख लेना है। आपको चैनल, आपको उसका लिंक जो है प्लेलिस्ट का वो किस में मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि जो इससे पहले की हमने ऑलमोस्ट सारी video बनाई रखी है, बस हमारी बोटनी रहती है, ठीक है। बोटनी जो है वो हम इसके बाद ही करेंगे, zoology के बाद, क्योंकि पहले कह रहे थे बच्चे की थोड़ा सा ये मुश्किल लगता है zoology, पहले वही कर लेते हैं, बोटनी इसके बाद करेंगे, ठीक है। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को कर देना प्रेस, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।